आज गाइस हम बनाना बताएँगे आपको होली के लिए होली स्पेशल chawal ki kachri, जो कि ट्रेडिशनली जैसे पहले बनती थी उसी हिसाब से बनाएँगे, लेकिन थोड़ा कुछ नए अंदाज में। तो चलिए ये देख लीजिए गाइस, हमने अपने एक बाउल चावल को भिगो दिया था ओवरनाइट के लिए। तो ये भीग के एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, जो कि हम उंगली से मसल रहे हैं तो ये टूट रहे हैं चावल। तो इनको हम ऐसे ही सॉफ्ट कर लेंगे। 24 घंटे से आप ज़्यादा भिगो दें, कम तो बिल्कुल ना भिगोएं। तो ये देखिए माप कर लेंगे कि हमारे चावल कितने हो, हो गए हैं फूलने के बाद। देखिए चावल पुराने हैं अगर तो उसमें पानी की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा लगेगी और वो बन बन करके ज़्यादा हो जाएंगे, और चावल नए हैं तो थोड़ा सा कम पानी लगेगा। तो देखिए नाप लिया तो हमने लगभग एक कटोरी, हमारा एक बाउल चावल था तो वो एक बाउल से थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है भीग के। तो देखिए उसी हिसाब से हम पानी ले लेंगे। तो एक कटोरी के हिसाब से हम ले लेंगे, एक कटोरी चावल के हिसाब से ले लेंगे हम तीन कटोरी पानी। ये देख सकते हैं गाइस तीन कटोरी हो गया है। तो थोड़ा सा और ज़्यादा था, ठीक है, लगभग तिहाई कटोरी और था, थोड़ा सा ज़्यादा था चावल, तो उसके लिए एक कटोरी पानी और रख लेंगे। यानी एक कट, डेढ़ कटोरी, डेढ़ कटोरी चावल में हम चार कटोरी पानी कर लेंगे। तो ये देखिए इसको हम बॉयल करने के लिए रख रहे हैं। हैवी तली का बर्तन ले लिया है और पानी रख रहे हैं। पानी में आ चुका है बॉयल, तो उसमें देखिए दो से तीन स्पून सरसों का ऑयल डाल दें या जो ऑयल आप खाते हो वो डाल दें। तो ये देखिए आप स्वाद के अनुसार नमक हम ऐड करेंगे इसमें। तो ये बॉयल अच्छे से चला लेंगे, इसको चला देंगे तो नमक भी घुल जाएगा और हमारा ऑयल भी घुल जाएगा सारा कुछ। और उसके बाद में इसमें हम बॉयल आने के बाद ये चावल जो हमने भिगो के रखे थे वो इसमें ऐड करेंगे। अच्छे से चलाते हुए इनको कुक कर लेंगे। देखिए चावल जितना अच्छे से भीगा होगा उतना ही अच्छे से पकेगा, मैशी हो जाएगा। तो हमें बिल्कुल मैशी चावल चाहिए, क्योंकि हमने चावल के आटे के जो हमने कचरी वगैरह बना करके देखी हैं तो वो कुछ काली सी पड़ जाती हैं, भूनने के टाइम पर लाल पड़ जाती हैं। और इस तरह से जो कचरियाँ बनाओ तो वो भूनने के बाद में एकदम वाइट वाइट निकल कर आती हैं। तो ये देखिए गाइस पानी में बॉयल आ चुका है, तो हमने इसमें डाल दी है एक स्पून अपनी अजवाइन मसलते हुए। अब इसको हम हिला करके पका लेंगे। ये देखिए गाइस इस तरह से बॉयल आ चुका है, तो बीच बीच में हम इसे चला करके पका लेंगे। तो देखिए गाइस हमारा चावल थिक होता जा रहा है, यानी पानी कम होते जा रहा है, चावल अच्छे से कुक होते जा रहा है। तो इसी तरह से चला चला करके हम अच्छे से इसको पका लेंगे।
तो जो इसकी कचरियाँ बनती हैं ना, वो बहुत ज़्यादा स्वाद में होती हैं और बहुत ज़्यादा अच्छी होती हैं। तो पहले हाथे वगैरह से बनाए जाते थे, जैसे कि कचरी झाड़ने वाला हाथा होता है वो होता था, या फिर पूड़ी निकालने वाली छलनी होती थी उससे बनाए जाते थे। मगर आज हम बहुत अच्छे से सिंपल तरीके से बनाना बताएंगे। तो देख लीजिए हमारा चावल कुक हो चुका है। तो इस तरह का एक हम ले लेंगे चमचा, इससे हम क्या करेंगे, इस तरह से घिसेंगे, ठीक है, इसे घोट लेंगे। तो ये जो चावल है वो एकदम महीन हो जाएगा, एकदम दाना इसका फूट जाएगा, ठीक है, अच्छे से मैशी सा हो जाएगा। तो इसको हम चलाते हुए अच्छे से घोट लेंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस, इस तरह से हम घोट रहे हैं। और अब हम क्या करेंगे, इसको रख देंगे ठंडा होने के लिए, क्योंकि इसमें हम हाथ लगा सकें इतना हमें ठंडा करना है। तो इसको हम रख देंगे। ये देखिए गाइस, अब इसे हम रखेंगे ठंडा होने के लिए। गाइस हमारे बच्चों को तो ये कचरियाँ बहुत पसंद हैं, काफ़ी क्रंची होती हैं इसलिए। तो देखिए गाइस, पतीले में ठंडा नहीं हो रहा था तो हमने इस तरह से परात में करके फैला दिया है, जिससे कि हमारा ये जल्दी ठंडा हो जाएगा। तो इसको हम इस तरह की एक रिफाइंड की हम ले लेंगे पन्नी, या फिर आप दूध का पैकेट ले सकते हैं। मज-, इसके लिए मुलायम और मजबूत पन्नी चाहिए। तो रिफाइंड का पैकेट ऑलमोस्ट अच्छा ही होता है। तो इसका ऊपर का मुंह हम खोल देंगे कैंची की सहायता से, और ये देखिए छोटा सा हम यहाँ पर कट लगाएंगे, जिससे कि अच्छे से बना सकें। तो देखिए जिधर जिधर हमने ज़्यादा मुंह खोला था रिफाइंड के पैकेट का, तो हम हाथ से इसे मसलेंगे इस तरह से, देख सकते हैं, अच्छे से इसे मसल लेंगे, क्योंकि जितना अच्छे से मसलेंगे उसके दाने उतने ही फूट जाएंगे अच्छे से, तो उसकी कचरी बहुत अच्छे से बन कर आएगी। तो ये देखिए मसल चुका है हमारा पूरा बैटर। तो देखिए इस तरह से, और देखिए जितनी पानी की क्वांटिटी हमने ली थी इस चावल के हिसाब से उतनी इनमें इनफ है। तो ये देखिए अब हम अपनी पॉलीथीन में जिधर हमने बड़ा सा मुंह खोला था उधर से हम भर देंगे। जितना हम एडजस्ट कर पाएँ इस पैकेट में, बस हमें उतना ही भरना है, क्योंकि ऊपर से नहीं निकलना चाहिए। ये देखिए इस तरह से। अगर आप नहीं बना पा रहे हैं, आप बिगनर हैं, तो आप ऊपर एक रबड़ लगा सकते हैं टाइटली, तो वो ऊपर से नहीं निकलेगा। तो ये देख सकते हैं गाइस, अब इस तरह से ले लेंगे एक बोरी या पन्नी, मतलब बोरी ले लेंगे या पन्नी ले लेंगे। तो इस तरह से हम आराम से गोल गोल या जिस भी तरीके से चाहें आप, ये देख सकते हैं इस तरह से इसको हम इस पर डालेंगे। देखिए बोरी वगैरह पर जल्दी से बोरी है और पन्नी है, इस पर जल्दी हमारी कचरियाँ छूट कर आती हैं, इसीलिए हमने बोला कि बोरी या पन्नी पर लें। तो हमारे पास पन्नी नहीं इस समय थी, बोरी जल्दी सबके पास होती है, सबके घर में होती है, तो इसीलिए हमने धो के साफ़ कर ली थी बोरी और उस पर ही हम ऐसे डालते जाएंगे। तो ये देख सकते हैं जलेबी की तरह बना सकते हैं आप, सूखा भी बना, सीधा सीधा से बना सकते हैं, जिस तरह से आप चाहें उस तरह से बना सकते हैं। ये देखिए, और ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। आप देखिए हाथा वाला, हाथे में अगर बनाएंगे तो उसमें दूसरे लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, मगर इस पन्नी में अपना एक ही लोगों से काम चल जाएगा। तो देखिए खाली हो गया था तो उसको फिर से भरकर बना लिया है। ये देखिएगा हमारी पूरी की पूरी बोरी भरकर तैयार है, बन चुकी है। तो इसी तरह से हमने कई बोरियां बनाई थी, ठीक है। तो अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई है गाइस, सूखने के बाद देखेंगे कि कैसी हुई। तो ये देख सकते हैं उसी दिन के शाम की है कचरियाँ, तो पूरी तरह से अभी सूखी नहीं है, मगर धूप अच्छी है अगर तो ये सूख जाती है, दो से तीन दिन में अच्छे से सूख जाएगी। तो इनको भून कर दिखाएंगे हम होली की नेक्स्ट वीडियो में। तो चलिए, अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो please like, subscribe and share. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.